Hello students, I am Jai. Today I am going to teach you English. Before class start, make sure you have pen and paper. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं lesson 15, The Lazy Gardener. Lazy means होता है आलसी, गार्डनर मीन्स होता है माली। ये जो स्टोरी है वो एक आलसी माली की स्टोरी है। इससे पहले मैंने बाकी के जो वीडियो है वो बना रखे हैं, अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखे हैं तो आप लोग प्लेलिस्ट में जा कर के वो सारे वीडियोस भी देख सकते हैं। तो चैप्टर स्टार्ट करते हैं। Once there was a gardener, यानी एक वहाँ गार्डनर था। He was very lazy man, वह बहुत आलसी व्यक्ति था। When his master was in the gardener he work hard. Master means होता है मालिक। जब उसका मालिक गार्डन में आता था तो वह कठिन मेहनत करता था। But as soon as his master went to his office the gardener sat under the tree and went to sleep. जब उसका जो मास्टर था यानी मालिक था, जब वो ऑफिस चला जाता था तो गार्डनर है वो पेड़ के नीचे सो जाता था। All flower die because he gave them no water and the master was very angry. और जो पौधे थे सारे वो ख़त्म हो चुके थे क्योंकि वह पानी नहीं डालता था, इसलिए उसके मालिक जो मास्टर थे वो उससे बहुत ज़्यादा नाराज़ थे। एंग्री मीन्स होता है नाराज़। How can I make this lazy man do some work, said his master. उसके जो मास्टर मालिक ने कहा कि कैसे एक आलसी आदमी, मतलब कैसे एक आलसी आदमी काम नहीं करता। One day an old woman called Muniya Amma came into the garden. She was a very clever woman and she could do many wonderful things. यानी जो मुनिया अम्मा थी वो एक दिन गार्डन आई और वो बहुत चालाक महिला थी, उन्होंने बहुत सारी ऐसी चीज़ें कर रखी थी। One day the milkman's cow fell ill. एक दिन जब मिल्कमैन की यानी दूध वाले की जब गाय बीमार पड़ गई, Muniya Amma said some strange word into the ear and the cow got better. और जो मुनिया अम्मा हैं उन्होंने उन्होंने क्या गाय के कान में कुछ शब्द कहे जिससे कि वो गाय सही हो गई। Another day fisherman caught no fish. Muni Muniyamma held his net her hand and soon it was full of fish. जब फिशमैन मीन्स होता है मछली पकड़ने वाला आदमी, उसको कोई भी मछलियाँ नहीं मिल रही थी, तब मुनियम्मा ने उसे अपने हाथ में पकड़ा और उसके जो जल्द ही उसकी जो नेट में जाल में बहुत सारी जो मछली मछलियाँ थीं वो आ गईं। It make the lazy gardener work hard, she said. उसने कहा कि मैं बहुत कठिन मेहनत करता हूँ। उन्होंने कहा।
She said the gardener, उन्होंने गार्डनर से कहा, do you want to be a rich man, क्या तुम अमीर आदमी बनना चाहते हो? The gardener thought it was the wonderful idea. या और गार्डनर ने सोचा यह बहुत अच्छा आइडिया है। He would not have to do any work if he was rich. He like this idea because he did not like to work. उसने सोचा अगर हम काम नहीं करेंगे फिर भी हम अमीर हो जाएंगे, तो उसे यह आइडिया पसंद आया क्योंकि उसे काम करना पसंद नहीं था। Yes please he said Muniyamma. उसने कहा हाँ कृपया मुझे बताएं। उसने मुनियम्मा से कहा। I would like to be rich, मैं एक अमीर बनना चाहता हूँ। The old woman gave him a small black seed. और एक बूढ़ी जो और जो ओल्ड वुमेन यानी बूढ़ी अम्मा थी, उन्होंने एक ब्लैक सीड दिया यानी काला दाना दिया। Take it, take this seed, इस का दाने को लो। She said, उन्होंने कहा, and put it in the ground, it will grow very quickly and make you rich. उन्होंने कहा कि यह जल्दी इस दाने को लो, ये जल्दी बड़ा हो जाएगा और आपको अमीर बना देगा। The gardener put the seed in his master garden. और जब वो उस गार्डनर ने अपने मालिक की गार्डनर में उस बीज को लगा दिया। He wanted is very careful and next morning he come to look at it. और जब उसने उसे लगा दिया, वो बहुत उसकी देखभाल करता। अगले दिन वह वहाँ आया तो उसने देखा it was two feet tall. उसने देखा यह दो फीट लंबा हो गया। At the top of the plant there was a pretty red flower. उसने देखा कि उसके ऊपर बहुत सुंदर लाल फूल लगे हुए हैं। ओह सेड the gardener, ओह ऐसा गार्डनर ने कहा, this is wonderful, यह आश्चर्यजनक है। But how will it make me rich, लेकिन यह मुझे अमीर कैसे बनाएगा? उसके दिमाग में ऐसा विचार आया। परहैप्स शायद I must pluck the flower and sell in the market. उसने कहा शायद मैं इन फूलों को तोड़ के मार्केट में बेच दूँ। He put out his hand to pluck the flower but the hand someone say please don't pluck me. जैसे ही उसने हाथ बाहर निकाला फूल तोड़ने के लिए, लेकिन उसे सुनाई दिया कि मुझे मत तोड़ो। The gardener looked the flower and he saw very small man inside. The man was dressed in the red from head to toe. Every his nose was red. He was only a big gardener thumb. The little red man jumped out the flower and said, Come on, on, you have work to do, hurry, hurry, hurry. उसने कहा, जब उसने फूल को देखा उसके अंदर तो उसमें एक आदमी था जो ऊपर से नीचे तक लाल था और गार्डनर ने उसके एक बड़े अंगूठे ने था और जो लिटिल रेड मैन था वो जंप होकर बाहर निकला ऑफ फ्लावर और उससे कहा, फूल से जो उस बाहर निकला और उसने कहा, कम ऑन, चलो आओ काम करो जल्दी जल्दी। He made the gardener work very hard. उसने जो माली था उसे कठिन मेहनत करवाया। At ten o'clock all flowers were watered but still the gardener had to work. और दस बजे जब सारे फूलों को पानी दे दिया तब भी वह जो माली था वो काम कर रहा था। The little red man's command had magical power. और जो छोटे आदमी की जो कमांड थी, उसके निर्देश थे, वह उसमें मैजिकल पावर था, यानी जादुई शक्ति थी। So he could not refuse to work at the even eleven o'clock. The gardener was very thirsty and he wanted to drink water, but still he had to work. At the one o'clock the little red man said, now you can have your lunch, but you must start your work again at the three o'clock. लेकिन उसकी जो मैजिकल उसकी शक्ति थी, पावर कमांड देने की, उसके बाद वह बहुत काम करने लगा और उसे लगभग ग्यारह बजे प्यास लगी, लेकिन तब भी वह काम करता रहा। और जैसे ही एक बजे तो रेड फ्लावर जो मैन था उसने उसे निर्देश दिए कि अब जाओ अपना लंच कर लो, लेकिन तीन बजे फिर से तुम्हें काम करना होगा। Three o'clock said the gardener. तीन बजे गार्डनर ने कहा, I always sleep until five o'clock. मैं हमेशा पाँच बजे तक सोता हूँ। Not today, आज नहीं, said the little red man. और छोटे से रेड आदमी ने कहा कि आज नहीं सोना है। You have work to do, और तुम्हें बहुत काम करना। I never heard such talk said the gardener. Gardener ने कहा मैंने कभी ऐसा नहीं सुना। I will sleep as long as I like. मैं हमेशा उतना सोता हूँ जितना मुझे पसंद है। But at three o'clock the little red man made him get up and start work again. जैसे ही तीन बजे उसने लिटिल मैन थे उसने उसे काम करने पर फिर से लगा दिया। Come on come on hurry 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 said the little red man. Little red man ने कहा चलो चलो जल्दी जल्दी, सेड the little man और रेड मैन। और छोटे से रेड मैन ने कहा the gardener master come at the six o'clock. The gardener looked nice and tidy. He was very pleased. The night the gardener sleep happily. The next morning he got up at the seven o'clock. The little red man would not allow him to stay in bed. Come on, come on, hurry, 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 said the little man. जब मालिक उसके गार्डन में आया तो उसे बहुत अच्छा गार्डन दिखा, साफ और स्वच्छ। लेकिन अगले दिन सात बजे जो छोटे रेड मैन था उसने उसे जगाया और कहा चलो चलो जल्दी चलो, सेड the little man. और ऐसा छो, छोटे से रेड मैन ने कहा। The gardener was angry. और जो गार्डनर था वो उससे नाराज़ हो गया।
How can a seed make me rich? उसने कहा कि कैसे एक दाना मुझे अमीर बना सकता है। He said it is making me work too hard. यह मुझे बहुत कठिन मेहनत करने को कह रहा है। I shall grow thin and die, और मैं बड़े होते ही मर जाऊंगा। Now man can live if he work so hard. और अब आदमी लिव जीवित रह सकता है अगर वह कठिन मेहनत करे। But that day he work did not seem so hard. The gardener found that he was enjoy the work. It was quite pleasant to work in garden. अब अगले दिन क्या हुआ कि उसे उसने ऐसा नहीं देखा कठिन मेहनत करते हुए। The gardener found that, और जो माली ने देखा कि उसे काम करने में इंजॉय पसंद आया। It was quite pleasant to work in garden. अब उसे थोड़ा सा शांति, प्लीजेंट मीन्स अनुभव, अच्छा अनुभव मिल रहा था, यानी आनंद मिल रहा था। Perhaps I shall not die after all. उसने कहा शायद मैं अब नहीं मरूंगा। Said the gardener and he work very hard all the day. He forget to go to the rest. लेकिन उसने बहुत मेहनत की और वह आराम करने को भूल गया। The little red man had to say him, और छोटे रेड मैन ने कहा उससे, you must go and rest now, और तुम्हें अब जाना चाहिए और आराम करना चाहिए। It is nearly two o'clock, you will to be tired. और उसने कहा कि ऐसा लगभग उसने दो बजे कहा कि अब तुम थक गए होगे। The gardener rested until three o'clock and he get up again and worked. और जैसी तीन बजे वह फिर से उठा और काम करना शुरू कर दिया। The gardener soon looked very beautiful and everyone come to look at it. The gardener was happiest man. अब क्या हुआ कि गार्डन उसका साफ हो गया और बहुत अच्छा दिखने लगा, इसीलिए वह सभी लोग उस गार्डन में आने लगे। अब गार्डनर भी बहुत खुशी रहने लगा। The Maharaja heard of him and he was called to the darbar darbar. जब महाराजा ने ऐसा सुना तो उन्हें अपने दरबार में बुलाया। He was made heard gardener soon he become rich. Muniamma word has come true. He never saw the uh, little red man again, but he still worked hard because he had found the joy of working hard. जब उसे महाराजा ने अपनी कोर्ट में बुलाया और उसने देखा कि गार्डनर बहुत मेहनत करता है, तो उन्हें रुपए दिए और उनकी जो मुनियम्मा है उनकी बात सही हुई और उसने वह फिर छोटा जो लिटिल रेड मैन था उसे कभी नहीं देखा, लेकिन वह अभी भी कठिन मेहनत करता था क्योंकि अब उसे कठिन मेहनत करने में आनंद आने लगा था। आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा और आप लोग भी यह सीखे होंगे कि हमेशा कठिन मेहनत करते रहनी चाहिए। आप लोगों को पढ़ाई कंटिन्यू करती रहनी चाहिए क्योंकि कड़ी मेहनत करने से ही हमें अच्छे फल प्राप्त होंगे। I hope you enjoy this session. Thanks for watching.